तो कक्षा 9वीं के सभी विद्यार्थियों, आपको जिस घड़ी का बेसब्री से इंतजार था, जी हाँ, आपकी वार्षिक परीक्षा का हिंदी के पेपर का सेट सी का पूरा सॉल्यूशन देखने वाले। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करेंगे स्टार्ट। देखिए, सबसे पहला जो प्रश्न है वो है छायावाद के जनक माने जाते हैं जयशंकर प्रसाद। ब्रिटिश राज का गहना थी हथकड़िया। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व क्या कहलाते हैं? अलंकार कहलाते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए चौथे का उत्तर आ जाएगा, पुस्तक पढ़ने में रम गया था कवि। और रचना के आधार पर वाक्य कितने के कितने भेद होते हैं? तो रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तीन। मृत्यु का तरल दूत कौन था? तेज गति से आता बाढ़ का पानी। यहां से देखिए, काली तू रजनी भी रिक्तिस्तान शासन की करनी भी काली। ठीक है, तो यहां पर जाएगा काली, यानी कि काली तू रजनी भी काली शासन की करनी काली। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति होता है। कामयानी एक क्या है? महाकाव्य है। दाढ़े तिब्बत में सबसे रिक्तिस्तान की जगहें हैं, खतरे की जगहें हैं। रचना के आधार पर जो वाक्य है वो तीन प्रकार के होते हैं। हाथ हम हाथी पे, ठीक है, हल ना जुत पाया करते हम पे बेल है। ठीक है, यहाँ पर देखिए सही जोड़ी है, आप छह नंबर की आपकी सही जोड़ी है। पहली है लह लह पालक महा महा धनिया, ये आपका पहला हो गया है। चौबीस मात्राओं का छंद, ये हो गया आपका दोहा। दाडे, इसका आ जाएगा तिब्बत। झूरी का साला, ठीक है, यहाँ पर गया। मात्र ही भर, देखिए ये सब जो है ये निपात शब्द है, तो ये आपका हो गया पांचवा। और रीढ़ की हड्डी जगदीश चंद्र माथुर, तो ये हो गया आपका छठा। चलिए अब है सत्य और असत्य। गोपी श्री कृष्ण की तरह मोर पंख का मुकुट धारण करने को तैयार नहीं है। ठीक है, तो ये बात आपकी सत्य है। अस्थिर मनोविकार स्थायी भाव कहलाते हैं, असत्य है। हीरा और मोती गया के बेल थे।
सूर्य का तत्सम चंद्रमा होता है। देखिए सूर्य का तत्सम जो होता है सूरज, ये भी असत्य है आपका। पांचवे की यदि बात करें तो ये भी असत्य लिख दीजिएगा, और छठा आपका असत्य ये भी होने वाला है, यानी कि केवल और केवल एक ऑप्शन इसमें राइट रहेगा। ठीक है, अब है एक वाक्य में उस उत्तर। ब्रिटिश ब्रिटिश राज का गहना क्या थी? तो हथकड़िया, तो यहाँ पर लिख दिया मैंने हथ। बिना पूर्वापर संबंध में स्वयं में पूर्ण होने वाला काव्य कहलाता है तो मुक्तक काव्य। सांवले सपनों की याद के लेखक का जो नाम है वो क्या है? ठीक है, तो जाकिर हुसैन। पंचामृत में कौन सा समास है? पंचामृत में है दिग्गु समास। कौन सा समास है? दिगु। ऊंची दुकान और फीका पकवान का क्या अर्थ है? अधिक दिखावा। ठीक है, यानी कि अपनी आमदनी से ज़्यादा दिखावा क्या कहलाता है? ऊंची दुकान फीका पकवान। आपके पाठ्यक्रम में फणीश्वर नाथ रेणु की रचना कौन सी है इस जल प्रलय में? चलिए इसके बाद में अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर छः, भक्ति काल की विशेषताओं का की चार विशेषताएं लिखनी है। छायावाद के दो कवियों के तथा उनकी एक एक रचना का नाम बताना है। ब्रजभूमि के प्रति कवि रसखान का प्रेम किन किन रूपों में अभिव्यक्त हुआ, कि किस शासन की तुलना, ठीक है, तम के प्रभाव से की गई, क्यों कवि को कोयला कोयल में ईर्ष्या क्यों हो रही है, बच्चों का काम पर जाना धरती के एक बड़े हादसे के समान है क्यों, रसखान की दो प्रमुख रचनाओं के नाम बताने हैं। माखनलाल चतुर्वेदी के काव्य के भाव पक्ष पर प्रकाश डालिए। ठीक है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर दस है, ये इसका अथवा है खंड काव्य की परिभाषा एवं खंड काव्य का नाम, रौद्र रस की परिभाषा उदाहरण से देना है, दोहा छंद की परिभाषा बतानी है, जीवनी की परिभाषा, जीवनी और आत्मकथा में कोई दो अंतर, लेखिका ने अपनी माँ के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का उल्लेख किया है। ठीक है, और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह ये।
इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सोलह है लोकोक्ति और मुहावरे में अंतर। जल्दी ही इनका सारे क्वेश्चनों का सॉल्यूशन दूंगा। जो चीज़ें आपको याद है उन्हें आप अच्छे से कंप्लीट भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका, इसके बाद क्वेश्चन नंबर ये बीस, इक्कीस, ये बाईस है और ये अंतिम आपका क्वेश्चन नंबर तेईस। तो आज मैंने आपको क्लास नाइन्थ का हिंदी का सेट बी का पूरा पेपर बता दिया है। जल्दी इसका सॉल्यूशन भी आ जाएगा। चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करके रखिएगा। एकदम रियल पेपर दूंगा, जो कुछ बताऊंगा सही बताऊंगा, ठीक है, सही जानकारी देंगे। यदि जो बच्चा पिचहत्तर पिचहत्तर नंबर लाना चाहता है, देखिए ये mp board का पेपर है, ठीक है, आप सब जानते हैं पिचहत्तर नंबर का पेपर mp board में होने वाला है। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो में। क्वेश्चन नंबर जो बीस है, ठीक है, वो है कंप्यूटर का उपयोग विषय पर शिक्षक और विद्यार्थी का संवाद आपको बताना है, ठीक है। चलिए इसके बाद में किसी भी संस्थान के लिए कार्यालय लिपिक की नियुक्ति के लिए एक विज्ञापन देना है। सारे सॉल्यूशन दूंगा, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी। ये क्वेश्चन नंबर इक्कीस हुआ, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर बाईस और ये अंतिम आपका क्वेश्चन नंबर तेईस, ये आपका निबंध है। तो अगले वीडियो में मैं इन सभी का सॉल्यूशन देने वाला हूँ। आपको क्या करना है, चैनल केवल सब्सक्राइब करके रखना है, नोटिफिकेशन ऑन, बिल्कुल चिंता नहीं करनी, मैं आपकी पूरी जवाबदारी लेता हूँ, पूरे नंबर आपको दिलाकर रहूँगा। जो बच्चे वास्तव में अच्छे नंबर प्राप्त करना चाह रहा है वो चैनल सब्सक्राइब करके रखेगा, नोटिफिकेशन ऑन, ताकि आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके।